अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं इरफान मकसूद, बीटेक इलेक्ट्रॉनिक्स। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल ElectroMech Solutions. जैसा कि आप जानते हैं कि मेरा चैनल है डोमेस्टिक और इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट के मुतल्लिक। इसमें मैं आपको इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल चीज़ों की रिपेयरिंग, इंस्टॉलेशन और ऑपरेटिंग टिप्स एंड ट्रिक्स बताता हूं। लेकिन आज की मेरी वीडियो है Faisal Town Phase 2 और Gulshan e Kashmir Asia housing society के बारे में। आप जैसा कि आप जानते हैं, इसके बारे में मैं पहले भी दो वीडियो बना चुका हूं, ये तीसरी वीडियो है। इस वीडियो में हम आपके सामने Gulshan e Kashmir Asia housing society और Faisal Town Phase 2 के जो अफेक्टीज़ हैं उसका सलूशन आपके सामने रखेंगे। ये एक हमारी राय है, इस राय से आपका मुतफ़िक होना या ना होना ये कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन हम अपनी भरपूर कोशिश करेंगे कि बेहतरीन राय आपके सामने रखें। जैसा कि आप पहली दो वीडियोस में जान चुके हैं कि असल मसला क्या है Gulshan e Kashmir Asia housing society और Faisal Town Phase 2 का। तो अगर आपको इसके बारे में कोई ज़्यादा अपडेट नहीं है, आप न्यू हैं मेरे इस चैनल पे, तो एक तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, और प्लस इसकी पिछली दो वीडियोस आप देख सकते हैं, उसमें आपको पूरा इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि Faisal Town Phase 2 का क्या मसला है और Gulshan e Kashmir Asia housing society का क्या मसला है। तो फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि जब आप सब्सक्राइब करते हैं तो हमें आइडिया होता है कि हमें कितने लोग देखना और सुनना चाहते हैं, कितने लोग चाहते हैं कि हम इस तरह की आवाज़ें उठाएं, अपना किरदार अदा करें। और आप हमारे साथ जब मिलेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को प्रेस करेंगे, तो ये हमारी टीम दिन ब दिन एक तवाना टीम बनती जाएगी, एक भरपूर स्ट्रॉन्ग आवाज़ बनती जाएगी। तो इस तरह हम मिलकर एक माशरे माशरे में एक बेहतरीन किरदार अदा कर सकते हैं। आप कमेंट भी ज़रूर करें, अगर ये वीडियो आप पूरी देखते हैं उसके बारे उसके बाद आप एक कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो कैसी लगी और आप अगली वीडियो किस टॉपिक के ऊपर देखना चाहते हैं या क्या आप जानना चाहते हैं, तो उसके बारे में हम आपको पूरी इन्फॉर्मेशन अपनी ईमानदारी के साथ देने की कोशिश करेंगे। अभी हम आ जाते हैं Faisal Town Phase 2 का जो जिन लोगों ने फ़ाइलें ख़रीदी हैं पहले उसके सोल्यूशन के बारे में कि उनके साथ पहले तो उनके साथ हाथ क्या हुआ है या उनके साथ उनके साथ ये गड़बड़ हुई है कि Faisal Town Phase 2 के पास अपनी कोई ज़मीन नहीं है, लेकिन उन्होंने बहुत सी फ़ाइलें बेच दी हैं, लेकिन उनके पास जगह बिल्कुल भी नहीं है। जगह कौन सी थी? वो जगह है Gulshan e Kashmir Asia housing society, जो ऑलरेडी लोगों को बिक चुकी है।
इस जगह पे बहुत से लोगों को रजिस्ट्रियाँ भी करवा के दे दे दी गई हैं और कुछ लोगों को फाइलें और कब्ज़ा दिया गया है। तो Faisal Town Phase 2 के जो अफेक्टिव्स हैं उनको हमारा मशवरा है कि वो अपनी फ़ाइलें फ़ौरन जैसे ही मुमकिन हो सके Faisal Town Phase 2 को वापस कर दें, उनको किसी और को ना बेचें ताकि कोई और भी ना फंस जाए। फैसल टाउन के जो मुतासरीन हैं Faisal Town Phase 2 के, उनके लिए हमारा मशवरा यही है, क्योंकि इनके पास ज़मीन नहीं। अगर ये ज़मीन हासिल करते हैं Gulshan e Kashmir वाली तो ज़ाहिर बात है Gulshan e Kashmir के लोग वो अपनी ज़मीन देने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि वो ख़रीद चुके हैं, वो अपना ऊपर एक मुस्तकबिल तमीर कर चुके हैं। और Faisal Town Phase 2 अगर चाहे भी तो ये ज़मीन ख़रीद नहीं सकता, क्योंकि जो Gulshan e Kashmir के अफेक्टिव्स हैं वो ज़मीन देने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है, क्योंकि उन्होंने ज़मीनें तीस साल पहले ख़रीदी हैं, किस्तों पे ख़रीदी हैं, अपनी ज्वेलरी, अपना जेवर बेच के ख़रीदी हैं, अपनी और प्रॉपर्टीज़, अपनी मशीनरी या कुछ घर की चीज़ें बेच कर ये ज़मीनें ख़रीदी हैं। अब वो किसी हद तक भी तैयार नहीं है कि वो ये ज़मीन बेच दें, किसी कीमत पर बेचने के लिए तैयार नहीं हैं। अब वो उठ खड़े हुए हैं। पहले इन्होंने आके machinery Faisal Town Phase 2 ने और Asia Gulshan e Kashmir Asia housing society वालों की मिली भगत से इन्होंने मशीनरी लगाने की कोशिश की है। जैसे ही लोगों को पता चला है तो लोग उठ खड़े हुए हैं। जैसे कि आप मेरी पिछली दो वीडियोस में देख सकते हैं, ये क्लिप आपके सामने है।
दोस्तों, ऐसी कोई बात नहीं, ये कोई कब्जा माफिया इतना तगड़ा नहीं, हम सब लोग मिलकर इंशाअल्लाह इनका मुकाबला करेंगे। अगर हम लोग डरे रहे तो ये इतना तगड़े नहीं, हमें पता है ये बुज़दिल लोग हैं। ईमान जिनके दिलों में होता है, दलेर वही होते हैं। इंशाअल्लाह हम अहले ईमान
अपनी जानों के नजराने तो पेश कर देंगे, लेकिन ये तुम्हारी भूल है कि तुम इन गरीब अवामों के प्लाटों पे कब्जा करो। कब्जा माफिया कब्जा माफिया मंजूर। फिर आ गया फिर नमरूद को तो।
बहस करते हैं, इंशाअल्लाह जिद्दोजहद आगे बढ़ेगी, हम अपने हक के लिए आगे बढ़ेंगे। दुनिया हमेशा बहादुरों को याद रखती है, बुज़दिलों को कोई याद नहीं रखता। हमेशा हक के लिए अगर हमारी जान चली जाती है, दुनिया नहीं तो आखिरत हमारी बन जाएगी इंशाअल्लाह। मुख्तसर बात की है, जहाँ आपको हमारी जरूरत पड़ेगी, माली जानी हाजिर है।
आपने फ्रेंड्स क्लिप मुलाहज़ा फरमाए, लोग बिल्कुल भी अपनी ज़मीन जगह देने के लिए तैयार नहीं हैं। अब हमारा सोल्यूशन है Gulshan e Kashmir के जो लोग हैं, Gulshan e Kashmir Asia housing society के जो अफेक्टिव्स हैं उनके लिए। अब Gulshan e Kashmir में तीन चार कैटेगरीज़ हैं। जिस तरह पहली कैटेगरीज़ को हम जो कैटेगरी है उसको रख लेते हैं जिनके पास रजिस्ट्री ट्रांसफ़र है।
उसमें भी कुछ मसाइल ज़रूर हैं, लेकिन उनके पास एक लीगल डॉक्यूमेंट है, तो वो उस डॉक्यूमेंट की बुनियाद पर सबसे पहले उनके लिए जो सोल्यूशन है वो ये सोल्यूशन है कि वो अपनी जगह के ऊपर अपनी बाउंड्री वाल करें। जैसा कि आप जानते हैं कि आपको जब रजिस्ट्री करवा के दी गई, आपको कब्ज़ा लेटर दिया गया, उसके ऊपर लिखा हुआ था कि आप अपने प्लाट की बाउंड्री वाल करेंगे और उसके बाद सोसाइटी आपके प्लाट की ज़िम्मेदार नहीं है, आप अपने प्लाट के ख़ुद ज़िम्मेदार हैं। लिहाजा इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए सबसे पहले आप लोगों को जो जिनके पास रजिस्ट्री है और कब्ज़ा है, उन लोगों को अपनी बाउंड्री वाल बनानी चाहिए और अप, उसके अंदर अपने कमरे बनाने चाहिए। वो एक घर की शक्ल उसको दें ताकि उसके अंदर रहाइश की जा सके या रेंट आउट किया जा सके। दूसरे वो रजिस्ट्री वाले वो लोग हैं जिनको ऑन ज़मीन, ऑन ग्राउंड ज़मीन के ऊपर कब्ज़ा नहीं दिया गया, उनके लिए बेहतरीन तरीका है कि वो अपने मुतल्लिका थाने में जाएं और मुतल्लिका कोर्ट्स में जाएं और जाके अपने सारे सबूत उनके सामने रखें और एक दरख्वास्त दें और उनके ऊपर एफ आई आर कटवाएं कि उन्होंने हमसे पैसे ले लिए हैं, रजिस्ट्रियाँ दे दी हैं, अब ज़मीन हमें नहीं दे रहे। तो ये बेहतरीन तरीका है कि वो इस चैनल को इस्तेमाल करते हुए प्रैक्टिकली ज़मीन के ऊपर कब्ज़ा हासिल करें। अब दूसरा केस जो बनता है वो बनता है कि वो लोग जिनको Gulshan e Kashmir एशिया हाउसिंग सोसाइटी की तरफ से कब्ज़ा लेटर दिया गया है और फाइल दी गई है, उसमें कुछ लोगों को ऑन ग्राउंड भी पोजेशन लेटर जिसे कहते हैं, ऑन ग्राउंड भी कब्ज़ा दिया गया है, उनके लिए भी सेम ही है जो रजिस्ट्री और इंतकाल और उसके बाद कब्ज़ा लेटर या ज़मीन पर कब्ज़ा दिया गया है, उनका भी फार्मूला सेम ही बनेगा कि वो भी अपनी ज़मीन के ऊपर जाके चार दीवारी करें और अपना घर बनाएं। क्योंकि पाकिस्तान में बहुत सी ऐसी सोसाइटीज़ हैं जहां सिर्फ उनको सोसाइटी की तरफ से फ़ाइल और कब्ज़ा लेटर दिया जाता है और ये लीगल डॉक्यूमेंट्स होते हैं और इसके मुताबिक वो जगह आपकी होती है, आपको अपनी वहाँ चार दीवारी बनानी चाहिए। तीसरा केस वो है जिनके पास सिर्फ फ़ाइल है और उनको कब्ज़ा नहीं दिया गया, उनका केस पहले वो अपने मुतल्लिका थाने में जाएं और उसके बाद वो अदालत में जाएं, जाके अपना केस फ़ाइल करें कि जी हमसे ये इस ज़मीन के बदले में वो अपने डॉक्यूमेंट्स पेश करें कि हमसे पैसे ले लिए गए हैं और इतना अरसा हो गया है, वो अपना सारा एक प्रॉपर वकील हायर करें और उसके अपना केस बताएं और थाने में जाएं और अदालत में जाएं, जाके उनके ख़िलाफ़ एफ आई आर दें अगर वो आपको ऑन ज़मीन के ऊपर ऑन ग्राउंड आपको पोजेशन नहीं दे। चौथी कैटेगरी है कि जो जिन लोगों से पैसे ले लिए गए हैं, किस्तें उनकी पूरी हो गई हैं लेकिन उनको कब्ज़ा लेटर नहीं दिया, तो वो अपनी किस्तें जो उन्होंने पे की हैं उसकी बुनियाद के ऊपर एक केस फाइल करें कि जी हमसे किस्तें ले ली हैं लेकिन हमें कब्ज़ा लेटर नहीं दिया और ज़मीन के ऊपर कब्ज़ा नहीं दिया, तो उनको भी अदालत में और मुतल्लिका थाने में ही जाके रिपोर्ट देनी पड़ेगी।
ये तो फ्रेंड्स थे लीगल जो वे मैंने आपको बता दिया, ये लीगल वे है। और याद रखें ये एक मेरी ज़ाती राय है, इसको कहीं आप कोर्ट में या अदालत में या किसी भी थाने में आप चैलेंज नहीं कर सकते। ये एक अब बहुत से लोगों के मसाइल इस तरह के हैं, वो कहते हैं कि लैंडस्केपिंग नहीं हुई, उसके ऊपर कोई कंस्ट्रक्शन वर्क नहीं हुआ, हमें प्लाट की मार्किंग नहीं है प्रॉपरली, हमें और उनके जो दफातर हैं Gulshan e Kashmir वालों के बंद हैं, कोई हमें एंटरटेन नहीं कर रहा। तो इसका सलूशन क्या है? इसका सलूशन ये है कि ऑलरेडी बहुत से अफेक्टिव्स हैं जो लोग जो यकजा हैं और इसके ऊपर उन्होंने एफ आई आर भी दी हुई है और अदालत में भी गए हुए हैं, उनके साथ मिलें और अपने केस को लड़ें। उस टीम के साथ राब्ता करने के लिए अगर इस पहले से ग्रुप वाला कोई ये वीडियो देख रहा है तो वो कमेंट में अपना व्हाट्सएप नंबर दे दे ताकि लोग आपके साथ ज्वाइन हो सकें और वो भी आपके साथ इस केस में शामिल हो सकें। ऑलरेडी इस जो पहले से इफ़ेक्टिव लोगों का एक व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है, ये कोई चार पाँच सौ लोग हैं, इन्होंने अपनी एक कमेटी बनाई हुई है, दस बारह रुकनी कमेटी है जो ऑलरेडी ये कोर्ट प्रोसेस और ये थाने कचहरियों को देख रही है और ऑन ग्राउंड भी उनके साथ काफ़ी कन्वर्सेशन चल रही है और उनकी मशीनरी या कब्ज़ा होना बंद करवा दिया है इन्होंने। ये काफ़ी हद तक इन्होंने काम किया हुआ है। बाकी जो लोग नए हैं, जो नए वीडियो को देख रहे हैं, उनसे भी रिक्वेस्ट है कि वो भी इस टीम के साथ शामिल हो जाएं, यकजा हो जाएं, क्योंकि कामयाबी का राज़ एक दूसरे का हाथ पकड़ के एक टीम बनकर इकट्ठे मिलकर चल कर ही कामयाबी मिलती है। तो फ्रेंड्स याद रखें कि आपका मुकाबला एक माफिया से है। माफिया हमेशा बहुत तगड़ा होता है, इनकी अप्रोचेस बहुत ज़्यादा होती हैं, इनके पास हथियार भी होता है, इनके पास लोगों को ख़रीदने के लिए पैसे भी होते हैं, क्योंकि पैसे इनके पास हलाल के नहीं होते, ये लोगों की लूट मार की कमाई इनके पास होती है, इसलिए उसको वो इस्तेमाल करने से भी दरेग नहीं। अब इस सोल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं कि आपने बाउंड्री वाल करनी है और इसको कैसे आपने बचाना है। उसके लिए लो, मुख्तलिफ़ लोगों की मुख्तलिफ़ ऑब्जेक्शंस भी आ रहे हैं। जैसे कि कुछ लोग कहते हैं कि हमारे प्लाट के ऊपर कोई हमें कोई ज़मीन पे ऊपर कब्ज़ा नहीं दिया गया, हमारे हमें कोई निशानदही नहीं करके दिया, हम किस जगह बाउंड्री वाल करें। उसका तरीक़ाकार ये है कि आप लोगों को मिलकर एक और कमेटी बनानी पड़ेगी जो इंजीनियर्स की कमेटी होगी। यकीनन इस सोसाइटी के अंदर मुख्तलिफ़ तबक़ात फ़िक्र के लोग रहते हैं, मुख्तलिफ़ उनके प्रोफेशंस हैं, कुछ इंजीनियर्स भी हैं, कोई वकील भी हैं, वकला भी हैं, इसमें कुछ फ़ौज से रिटायर्ड भी लोग हैं, कोई मुख्तलिफ़ कोई वापडा से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, तो मुख्तलिफ़ लोग इसमें शामिल हैं, वो उसकी एक अपनी टीम बनाएँ।
याद रखें कि जो लोग उठ क्यों खड़े हुए हैं, ये अपनी जगह के लिए अब फ़ाइट क्यों कर रहे हैं, उसकी वजह है कि रावलपिंडी इस्लामाबाद के गिरदोनवा में ज़मीनों के रेट बहुत ज़्यादा पहुंच चुके हैं। पाँच लाख से लेकर दस लाख मरला तक रेट हो चुके हैं। इस इसी सोसाइटी के इर्द गिर्द यही रेट चल रहे हैं। और आपने अगर इस सोसाइटी को, ये अब मैं Gulshan e Kashmir अफेक्टिव या मुतासरीन से बात कर रहा हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि ये जो आप ज़मीन देख रहे हैं, जो वीडियो में आपको नज़र आ रही है, इस ज़मीन की तो वैल्यू तब तक नहीं होगी जब तक इसके ऊपर आप कोई डेवलपमेंट का काम नहीं करेंगे। अब याद रखें कि Faisal Town Phase 2 पाँच मरले का प्लाट तीस लाख का दे रहा है, लेकिन वो लोगों से पैसे लेकर, क्योंकि फाइलें उसने भेज दी हैं, लोगों से पैसे ले लिए हैं, तीन साल की एक साथ बनाई हुई हैं, तीन साल में लोग उसको पे करेंगे, वो उन्हीं के पैसों से इसको डेवलप करेगा। ज़ाहिर बात है, अगर आप इस वीडियो को देखें, इस तरह की सोसाइटी बनाने के लिए आपको भी फर्दर अपने प्लाटों के ऊपर या अपनी कमेटी बना के इसकी डेवलपमेंट इस सोसाइटी की करनी पड़ेगी, फिर आपके प्लाट की भी वैल्यू यही होगी। अदरवाइज़ अगर आपको पता हो एक साल पहले तक ये plot Gulshan e Kashmir Asia housing society के मुख्तलिफ़ सेक्टरों में एक लाख से लेकर पाँच लाख रुपए तक पाँच मरले का प्लाट बिकता रहा है। इस हिसाब से पच्चीस तीस हज़ार मरला से लेकर एक लाख मरला तक रेट था। लेकिन ये इस इलाके के इर्द गिर्द जो बा, बाकी सोसाइटीज़ हैं उसके हिसाब से ये कीमत बिल्कुल कुछ भी नहीं है। अगर उन इलाकों के हिसाब से आपने कीमत लेनी है या अपनी सोसाइटी की वैल्यू बनानी है तो आपको फंड्स जमा करने पड़ेंगे, आपको वकीलों की फ़ीसें भी देनी पड़ेंगी और इसके डेवलपमेंट के फंड्स भी देने पड़ेंगे। ये जो खंडरात आपको नज़र आ रहे हैं, इन खंडरात को या इस बिल्कुल सादा सी ज़मीन को एक अच्छी सोसाइटी में बदलने के लिए स्कीम आपके सामने है। सबसे पहले आपको सड़कें बनानी पड़ेंगी। सड़कें बनाने के लिए आपको एक फ़ंड दरकार है, बल्कि आपको आप जो एक टीम बनाएंगे जिसमें इंजीनियर्स शामिल होंगे, वो एक एस्टीमेट लगाएंगे जिसमें सड़कों का वो एस्टीमेट निकालेंगे। इसी तरह आपको सीवरेज सिस्टम चाहिए। सीवरेज सिस्टम के लिए एक एस्टीमेट निकालना पड़ेगा कि इसका एक पूरा डिज़ाइन बनाना पड़ेगा, वो भी ये इंजीनियर ही काम सर अंजाम देंगे। और इसी के साथ आपको वाटर सप्लाई सिस्टम चाहिए, उसके लिए भी आपको ये इंजीनियर्स की खिदमत दरकार होंगी, वो एक एस्टीमेट निकालेंगे और एक बजट बनाएंगे। इसी तरह आपको इस सोसाइटी को डेवलप करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी चाहिए और या सोलर सिस्टम चाहिए। अगर आप सोलर के ऊपर काम करना चाहें तो सोलर के ऊपर इसमें मेरी भी फील्ड इन्वॉल्व है, तो सोलर का भी आइडिया आपको मिल सकता है और इलेक्ट्रिसिटी का भी आप आपके इंजीनियर्स इसमें वापडा के लोग भी काम करने हैं, वो आपको सॉरी आपकी सोसाइटी के अंदर वापडा के लोग भी हैं तो वो आपको इसमें रहनुमाई दे सकते हैं।
और साथ साथ क्योंकि ये एक पहले ही कंट्रोवर्शियल एरिया बन चुका हुआ है, आपको अपने इन प्लाटों की, इन इस इलाके की हिफाजत के लिए सिक्योरिटी गार्ड चाहिए, सिक्योरिटी सिस्टम चाहिए, तो उनके लिए भी एक बजट जो है आपको बनाना पड़ेगा। और ये सारा बजट आप जब यकजा करेंगे, ये जो आप अभी ये पिक्चर देख रहे हैं, इस तरह की सोसाइटी इस तरह एग्जैक्टली तो नहीं होगी, लेकिन मिलती जुलती सोसाइटी बनाने के लिए आपको ये अखराजात करने पड़ेंगे, जिसको जिसके लिए आपको मेंटली रेडी होना पड़ेगा। अब यकीनन इस सोसाइटी में वो लोग शामिल हैं जो जिनके पास पैसा ज़्यादा नहीं था, क्योंकि जब भी ये जगह ली गई उस वक्त भी ये अपने इर्द गिर्द के लिहाज से, अपने राइट लेफ़्ट के लिहाज से ये ज़मीन सस्ती थी। और आज भी अगर देखा जाए, जिन लोगों ने कुछ साल डेढ़ साल पहले ख़रीदी हैं तो बाकी इलाकों की निस्बत ये सस्ती थी। मतलब कि यहाँ ज़्यादातर गरीब लोग शामिल हैं जो इतना बड़ा फ़ंड नहीं दे सकते, लेकिन उस उन सबको मैनेज करना पड़ेगा। ये आपको फ़ंड मंथली आप इंस्टॉलमेंट दें या कुछ इसके प्लान करें, तीन से पाँच साल तक इंस्टॉलमेंट बनाएं, इसमें डेवलपमेंट करें ताकि जो लोग घर बनाना चाहते हैं वो घर बनाएं, जो रहायश करना चाहते हैं रहायश करें, जो रेंट आउट करना चाहते हैं रेंट आउट करें। जब आप डेवलप करेंगे तो ही आपके प्लाटों की वैल्यू बनेगी और तो ही आप या तो इस सरमाए को यूज़ करके अपने बच्चों की पढ़ाई के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, उनकी शादियों के लिए या उनके बिज़नेस के लिए। लेकिन अगर जिस तरह ये ये अभी जो आप जो स्टेट देख रहे हैं ये बीस तीस साल से ऐसी ही है, लेकिन अगर आपने किसी और पे छोड़ा तो ये ऐसा ही अगले बीस तीस साल भी ऐसा ही रहेगा, क्योंकि जो Gulshan e Kashmir जिन्होंने बनाया था उन्होंने लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए नहीं बनाया था, बल्कि उन्होंने लूटने के लिए बनाया था। तो इसलिए वो तो डेवलपमेंट यहाँ करेंगे नहीं, इसलिए यहाँ डेवलपमेंट आप लोगों को ख़ुद ही करना पड़ेगी। फिर हो सकता है अगर मुमकिन हो, क्योंकि जब एक जगह लोग रहते हैं तो कुछ मसाइल भी जन्म लेते हैं, आपको हो सकता है अपनी सोसाइटी को और सिक्योर करने के लिए बाउंड्री वाल भी बनानी पड़े, और उसके लिए भी ज़ाहिर बात है इसी के जो सोसाइटी के लोग होंगे जिनके प्लाट हैं उन्हीं को पे करना होता है। याद रखें सोसाइटियाँ जो होती हैं ये तो ज़ाहिर बात है क्योंकि ये सोसाइटी रजिस्टर्ड नहीं थी, इसलिए यहाँ तो डेवलपमेंट भी गवर्नमेंट नहीं करके देगी या गवर्नमेंट इस तरह नहीं देगी। यहाँ लोगों को पहले आबाद होना पड़ेगा, फिर गवर्नमेंट आपको बिजली या सुई गैस या बाकी चीज़ें प्रोवाइड करेगी। दूसरा याद रखें, डेवलप्ड जो सोसाइटीज़ होती हैं वो भी लोगों के पैसे से उसके अंदर बिजली का सिस्टम लगता है, ये सारी पाइपिंग या जितना भी काम सेवरेज का हो गया, सड़कों का, लोगों के पैसों से होता है। तो लोगों को पैसे देने पड़ते हैं कि अकसात में देने पड़ते हैं, एक साथ कर देते हैं ताकि वो लोग इजीली पे कर सकें। तो इसलिए आप लोग भी एक लाहा अमल बनाएं और इसको एक प्रॉपर सोसाइटी की शेप दें और अपनी हिफाजत, इस ज़मीन की हिफाजत के लिए, अपने प्लाटों की हिफाजत के लिए और इससे बेनिफिट उठाने के लिए ये सारे प्रोसेस आपको करने पड़ेंगे।
जब आप कर लेंगे और उसके बाद फिर आपके प्लाट की वैल्यू अगर आप सेल भी करना चाहते हैं तो जो आज का बाकी सोसाइटीज़ में रेट है तो ही आपको ये रेट मिलेगा। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें ताकि जो लोग अफेक्टीज़ हैं लेकिन उनको अभी तक नहीं पता कि उनकी ज़मीनों पर कब्ज़ा होने जा रहा है या कब्ज़े की कोशिश हो रही है, क्योंकि लोग बहुत दूर से हैं, कराची से हैं, केपी से, बलोचिस्तान से, कश्मीर से हैं, मुख्तलिफ़ इलाकों से लोग हैं। जगह ऐसी है जहाँ डेवलपमेंट होने का नाम नहीं ले रही थी, तो लोग कोई साल बाद आके प्लाट देखता है, कोई दो साल बाद, कोई पाँच साल बाद। कराची से तो आना बहुत मुश्किल है लोगों के लिए। कराची में से कोई सात आठ सौ लोग ऐसे हैं जिनके प्लाट यहाँ मौजूद हैं। तो उन सब को यकजा करने के लिए आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नीचे अपना व्हाट्सएप नंबर इस वीडियो के नीचे कमेंट में देते जाएं ताकि यह टीम मजबूत से मजबूत होती जाए। तो मैं फ्रेंड्स आपसे उम्मीद करता हूं कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दिया होगा और नेक्स्ट वीडियो के लिए आप अपनी राय का इजहार ज़रूर करेंगे। Thanks for watching, stay blessed, अल्लाह हाफिज़।